Hello friends, welcome to my channel कानून और आपके अधिकार। फ्रेंड्स, आज का वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें, जिससे आपको टाइम टू टाइम मेरे न्यू वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। आज के वीडियो का टॉपिक है e passport. Indian government financial year two thousand twenty two to two thousand twenty three में e-Passport शुरू करने जा रही है। e-Passport में रेडियो फ्रिक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन और बायोमेट्रिक्स का यूज़ किया जाएगा। e-Passport भी नॉर्मल पासपोर्ट के जैसा ही दिखेगा, बट इसमें एक इलेक्ट्रॉनिक चिप लगी होगी जिसमें पासपोर्ट होल्डर के सारे डिटेल्स फीड होंगे, जैसे पासपोर्ट होल्डर का name, address, date of birth, means passport holder की जो भी मेन इंफॉर्मेशंस होंगी वो उस चिप में फीड होंगी। अभी तक नॉर्मल पासपोर्ट्स को ऑप्टिकल रीडर से स्कैन किया जाता था, बट ये e-Passport chip रीडर के थ्रू स्कैन किए जाएंगे। e-Passport में यूज़ होने वाली इलेक्ट्रॉनिक चिप की वजह से इमिग्रेशन काउंटर्स पर यात्रियों की डिटेल्स को जल्दी से जल्दी वेरीफाई किया जा सकेगा, जिससे इमिग्रेशन काउंटर पर लगने वाली लंबी भीड़ में काफ़ी राहत मिलेगी। साथ ही इंटरनेशनल मानकों को ये पूरा करेगा और सुरक्षा की दृष्टि से भी बहुत अच्छा है, क्योंकि इससे फेक पासपोर्ट्स पर काफ़ी हद तक रोक लगने की पूरी संभावना होगी। तो फ्रेंड्स, ये थी e-Passport के बारे में डिटेल से इन्फॉर्मेशन। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो यूज़फुल लगी है तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। साथ ही अपने वैल्यूएबल कमेंट्स देना बिल्कुल ना भूलें। Thank you for watching my video.